मैं विवेक परमार सूपधार के पत्पर डियार पिलाई इंडोर में वर्तमान में कारे रहत हूँ फिजिकल जब मेरा 2015 में रिटन क्वालिपाई हुआ था तो मैं फिजिकल के लिए मैंने सीनियरों से बातचीत करी पूचा कि कहां पर जाओं फिजिकल के लिए फिर उन्होंने ओपी सर का रिफरेंग दिया मेरा पास्ट में कोई फिजिकल एक्टिविटी में करता नहीं था इसकर मुझे कॉन्विडेंट था कि मैं फिजिकल निकाल ही लूँगा मैं बेड्मिंटन लेयर था लेकिन रनिंग नहीं करता था तो मुझे डर था कहीं ने कहीं कि मैं रनिंग निकाल पाऊंगा या नहीं फिर मैं ओफी ग्रूप में ने जोइन किया ओफी सर के सानिद्ध में मैंने रनिंग इस्टार्ट करी पहले में रनिंग बहुत चदा वीक थी, धीरे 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 करते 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 में रनिंग ओफिसर के सानिद्ध में, ओफिसर के गाइडेंस में क्वालिफाई कर पाया ओपी सर ने हमेशा मुझे मोटिवेट करते थे युने हमेशा उनके मांग दर्शन में अपनी रनिंग करता था ओपी सर ने मुझे तीन चीजों के बारे में मुल मंत्र दी प्रॉपर वर्काउट, प्रॉपर डाइट और प्रॉपर रेस्ट क्योंकि आप वर्काउट तो कर सकते हैं लेकिन अगर आप प्रॉपर रेस्ट और प्रॉपर डाइट नहीं लेंगे तो उस वर्काउट का कोई मतलब नहीं है क्योंकि जो आपने वर्काउट करके आपकी मसल्स ब्रेक करी या आपने इनरजी आपकी लोस हुई है उसकी रेकवरी के लिए डाइट बहुत जरूरी है और रनिंग में डाइट का उतना ही मेन रोल है जितना वर्काउट का आप बिना डाइट और बिना रेस्ट के आप वर्क करने साजाएगी इंजिरी होने के चांसेज रहेंगे क्योंकि रन्निंग करते करते बहुत सारी लेक्स इंजिरियां होने के चांसेज रहते हैं जिनकी रिकावरी के लिए प्रॉपर डाइट बहुत जरूरी है सिन पेंच है एंकल प्रॉब्लम यह प्रॉब्लम रनिंग में आती जाती रहती है लेकिन यह ग्राउंब हिंजिर रहती है जो ग्राउंब में ही वर्काउट के समय जाती है और ओपी सान ने मुझे हमेशा मोटिवेट किया है मेरी जितनी भी रनिंग में गलती आए उनको बताया उनको कैसे इंप्रू किया जाता है वो बताया और मैं आज अगर सब इस्पेक्टर बना हूँ तो उपीसर ने रनिंग निकला ये इसलिए बना हूँ